Hello Guys, Welcome back to another new video Guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं तो दोस्तो आपकी मोबाइल में जीमेल अकाउंट क्रियेट करना चाहते हूँ तो दोस्तो आपको जीमेल अकाउंट क्रियेट करना नहीं आता है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वालाओं तो दोस्तो जीमेल अकाउंट क्रियेट करना है तो दोस्तो बिना स्कीप कि ये वीडियो एंड तक जरूर देखना तो वीडियो अच्छे लिगते वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्काइब कर दीजी इसी तरह का आपको ट्रिक्स और ट्प्स डिलिटिट वीडियो आपको इस चैनल में रेगुलर आपको मिलता रहता है तो दोस्तो चलिए बिना टाइम विश्ट के वीडियो शुरू करते है तो सबस्दो सब्से पहले आपको क्या करणा हूँ, आपकी mobile में Gmail application को है, आपको सब्से पहले open कर देना होगा, तो मैं open कर देता हूँ, तो open करने के बाद आपका नiéा Gmail account create करना चाहते हूँ, तो आपको इस तरह से नहीं आएगा, तो मैं मेरा Gmail account create है, तो दोस्तो आपको नया create करना चाहते हो तो क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ आगे step by step मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस तरह सा आपको show हो जाएगा तो दोस्तो आप नया account create करना चाहते हो तो कुछ इस तरह सा आपको show हो जागा चेकिंग info इस तरह सा आजागा तो आपको आने के बाद आपको verify your identify तो दोस्तो आपको fingerprint लगाना होगा नहीं तो आपका mobile screen lock लगाना होगा लगाने के बाद कुछ इस तरह सा आपको option आ जाएगा तो धोड़ा wait करना होगा तो wait करने के बाद कुछ इस तरह सा आपको show हो जाएगा sign in करके इस तरह सा आपको आजाएगा तो दोस्तो आपको नया create करना चाहते हो तो नीचे की side में create account का एक option मिलेगा उसके उपर आपको क्लिक कर देना होगा नहीं तो आपके पहले से एक Gmail account है तो आपको उपर एक साइड में आप देख से तो email और phone number के जगा आपका email डालके आपको पासो डालके आपको login कर देना होगा तो दूस्तो आप देख से तो सबसे पहले आपको एक option देखा for my personal use तो second आप देख से तो for work or my business तो सबसे पहले आपको क्या कर देना होगा तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह सा आपको open हो जागा तो first name last name आपको डाल देना होगा कुछ इस तरह सा मैं डाल देता हूँ तो इस तरह से आप देख सकते हूं तो simple समय इस तरह से नाम डाल दिया हूं तो नाम भी डाल दिया हूं तो अभी आपको क्लिक करने के बाद आपको इधर डाल देना होगा और नीचा की साइड में अगेधर भी आपको सलेट कर देना होगा तो simple समय सलेट कर देता हूं इस तरह सा इस तरह सा month भी आपको select कर दिना होगा, इस तरह सा year भी आपको select कर दिना होगा, select करने के बाद गिदर के उपर आपको click करने के बाद आपको इधर option मिल जागा, तो आप female यह तो female के उपर आपको click कर दिना होगा, और mail है तो mail पे उपर आपको click कर दिना होगा, तो simple सा मैं mail र कि उस्टारा सा आपको स्पेस नहीं देना होगा तो सिंपल अपको इसतरा सा लिखे आगे आपको कोई भी एक नंबर को डाला दिना होगा तो डालने के बादा आपको सिंपल सानसे हो टो क्लिक सी अज़र नहीं लुक्त और दोस्तों आस州 यह यूजरनेम नहीं नाम को क्लिक कर देना होगा तो क्लिक करने के बद उस नाम के उपर आपको क्लिक करने के बद आपको क्या करना होगा इस तरह समय क्लिक कर देता हूँ तो क्लिक करने के बद आपको क्या करों नीचे की साइड में आपको स्क्रोल कर दिना होगा स्क्रोल करने के बद आपको SIM in के उपर आपको क्लिक कर दिना होगा तो क्लिक करने के बद आप देख से तो मेरा Gmail आकाउंट क्रियेट होके रेडी हो चुका है सिंपल सा आपको next के उपर आपको क्लिक कर देने होगा next के उपर आपको उस्ती तरह से आपको ऑपन हो जागा घुचन हो नीचे की सैब में आपको scroll कर देनी होगा scroll करने के बद आए ignore पर आपको click कर देना होगा तो click करने के बद आप देख सेते हो मेरा अकाउंट क्रियेट होके रेडिय हो चुका है तो आपको वह जीमेल ओपन करके मैं दिखा देता हूं तो आप देख सेते हो यह जीमेल मैं अभी क्रियेट किया था अभी देख सकते हो यह जीमेल नया अकाउंट क्रियेट करके रखा था तो आप देख स सकते हैं वीडियो अच्छे लेगे तो अभी तक आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब के तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजी साथी बेल नोटिफिकेशन को आउन कर दीजी इसी तरह का आपको ट्रिक्स और टिप्स डिलेटेड वीडियो आपको इस चैनल में र झाल को आपको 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 आपक